बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामुअलैकुम, welcome to smiley food और मैं हूं नाहिद। आज हम बनाएंगे हमारे बड़ौदा शहर की एक और रेसिपी Dahi Karamba, जिसे Mohram ki niyazों में बनाया जाता है। मोहल्ले में बच्चे और बड़े सभी को बुलाकर एक ही थाल में खिलाया जाता है। तो चलिए Dahi Karamba किस तरह बनाया जाता है देख लेते हैं।
Dahi Karamba बनाने के लिए सबसे पहले चावल पका लेते हैं हम। तो यहाँ पर देखिए दो कप मैंने चावल ली हूँ, जो खिचड़ी के नॉर्मल चावल आते हैं ना, बस वही वाले चावल ले लेना है। तो छोटे चावल भी हो गए तो चलेगा। तो ये चावल को हम धो लेते हैं। उससे पहले कुकर में पानी रख देंगे ताकि पानी गर्म होते रहे। अब इसमें पानी डाल देते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो पानी यहाँ पर ज़्यादा डालना है क्योंकि चावल हमारे एकदम नरम बनाना है हमें। तो यहाँ पर दो कप चावल के लिए चार गिलास पानी डाल दी हूँ मैंने। नमक बिल्कुल थोड़ा सा डालेंगे क्योंकि ये मीठी रेसिपी है, तो नमक दो चुटकी ही डालना है। चावलों को अच्छे से धो ली हूँ मैंने और पानी भी गर्म हो गया है, तो चावल डाल देते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यहाँ पर ये चावल हमारे एकदम मुलायम और एकदम सॉफ्ट गले हुए चावल पकाना है हमको, तो थोड़ा पानी ज़्यादा भी डालोगे तो कोई बात नहीं। एक बार मिक्स कर देंगे हम और कुकर का ढक्कन लगाकर मीडियम फ्लेम पर तीन से चार सीटियाँ लगा लेनी है। अब चावल पक रहे हैं, वहाँ तक हम शक्कर को पीस लेते हैं। तो देखिए यहाँ पर 200 ग्राम से थोड़ी ज़्यादा मैंने शक्कर ली हूँ। इसे मिक्सर में पीसकर इसका पाउडर बना लेते हैं हम। चावल यहाँ पर हमारे पक चुके हैं, मैंने इसे गैस पे से उतार ली हूँ। और ये देखिए एकदम सॉफ्ट और मुलायम चावल हमारे बनके तैयार हो गए। ऐसे ही नरम चावल हमें तैयार करना है। तो अब गरम-गरम चावल में ही हम चावल को अच्छे से घोट लेंगे ताकि जब इसमें जो भी चीज़ें डालें वो अच्छे से मिक्स हो जाए। तो चावल को अच्छे से मसल लेना है हमें। गरम-गरम में चावल को घोटने से चावल अच्छे से घोटे जाते हैं और एकदम नरम और मुलायम हो जाते हैं। अब ये घोटे हुए चावल को एक बड़े से बर्तन में निकाल लेंगे हम। अब इसमें डालेंगे हम दही। तो यहाँ पर दही एकदम फ्रेश लेना है, खट्टा दही नहीं लेना है। खट्टा दही लोगे तो शक्कर थोड़ी ज़्यादा डालना पड़ेगी। तो ये 800 ग्राम मैंने दही ली हूँ। थोड़ा दही ज़्यादा डालते हैं तो टेस्ट बहुत अच्छा आता है, लेकिन फिर भी आपकी मर्ज़ी है, आप अपने हिसाब से इसमें दही डाल सकते हो। तो अभी मैं चार से पाँच बड़े चम्मच दही डाल देती हूँ और साथ ही में जो शक्कर मैंने बताई थी तो वो पीस कर रखी हूँ, तो ये शक्कर भी आधी डाल दूँगी मैं। आधी शक्कर डाल दी हूँ मैंने। यहाँ पर इलायची का पाउडर लिया है, इससे खुशबू बहुत अच्छी आती है, तो ये भी डाल देते एक चम्मच।
सभी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं। तो यहाँ पर खट्टा दही बिल्कुल भी नहीं लेना है, ताज़ा दही लेना है। ताज़े दही से टेस्ट भी अच्छा आएगा, खाने में भी अच्छा लगेगा। तो बहुत अच्छे से हमें इसे मिक्स कर लेना है। बहुत ज़्यादा गरम-गरम चावल में भी दही को नहीं डालना है, वरना दही पानी छोड़ने लगता है। अभी चावल हमारे हल्के हल्के ही गर्म है, इस टाइम पर मैंने शक्कर और दही को डाल दी हूँ। तो बहुत अच्छे से इसे मिक्स कर लेना है। आप हाथों की मदद से भी इसे अच्छे से मिक्स कर सकते हो। दही और शक्कर को अच्छे से मिक्स कर ली हूँ मैंने, और मुझे थोड़ा सूखा लग रहा है। यहाँ पर चावल हमें थोड़े ढीले ही चाहिए, तो दही और शक्कर को थोड़ा सा और मिक्स कर लेते। तो आप भी देखकर अपने हिसाब से इसमें डालना है दही को और शक्कर को। तो यहाँ पर और तीन से चार बड़े चम्मच मैंने दही डाल दी हूँ, थोड़ी सी शक्कर भी डाल देंगे। तो सब ये टेस्ट के हिसाब से आपको डालना है। ये देखिए, और तीन से चार चम्मच मैंने शक्कर को भी डाल दी हूँ। अब अच्छे से मिक्स कर लेते फिर से। देखिए, ये फातिहा के लिए बना रहे हैं, इसीलिए इसे टेस्ट नहीं कर सकते। सभी चीज़ें मैं अंदाजे से डाल रही हूँ, आप भी अपने हिसाब से डाल देना इसमें। अब चावल को अच्छे से लेवल कर लेंगे इस तरह से। अच्छे से चावलों को फैला दी हूँ मैंने। अब इस पे दही डालेंगे हम और दही को चावल के ऊपर फैला देना है। हम Dahi Karamba बना रहे हैं ना, इसीलिए हमें यहाँ पर दही थोड़ा ज़्यादा ही लगेगा। माशाल्लाह ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। तो इसे पाँचवें चांद, सातवें चांद और दसवें चांद मुहर्रम पर शहीद करबला के नाम पर इस पर फातिहा दी जाती है। अब इस पर पीसी हुई शक्कर डालेंगे, थोड़ा सा इलायची का पाउडर भी डालेंगे। अब इस पर डालेंगे सूखा नारियल। तो यहाँ पर देखिए सूखे नारियल को मैंने क्रश करके ली हूँ, इससे भी दही करम्बे में बहुत अच्छा टेस्ट आता है। तो आप अपने टेस्ट के हिसाब से इसमें डाल सकते हो। अब डालेंगे हम ड्राई फ्रूट। तो यहाँ पर काजू, बादाम और पिस्ता तीनों को मैंने बारीक काट कर ली हूँ। आपको जो भी ड्राई फ्रूट पसंद हो तो वो डाल सकते हो। तो थोड़े थोड़े डाल देंगे। ड्राई फ्रूट की क्वांटिटी आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा ले सकते हो। अब डालेंगे खसखस। तो यहाँ पर अब देसी घी डालेंगे तो इससे खुशबू भी बहुत अच्छी आती है। तो घी को मैंने थोड़ा सा गर्म करके ली हूँ, तो चार से पाँच चम्मच इसमें डाल देते हैं।
माशाल्लाह देखिए Dahi Karamba हमारा बन चुका है। ये खाने में बहुत ही ज़बरदस्त लगता है। तो ये एक मीठी रेसिपी है मुहर्रम की। देखने में भी कितना खूबसूरत दिख रहा है, खाने में भी ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो Mohram ki niyaz में हमारे बड़ौदा शहर में इसे कई कई घरों में बनाया जाता है। बड़े से थाल में इसे डिश आउट करते हैं, इस पर फातिहा दी जाती है, Niyaz दी जाती है और पड़ोसियों में से बच्चों को भी बुलाया जाता है। सब औरतें एक साथ आकर बड़े से थाल में इसे खाते हैं। तो जितना दो चार निवाले खाना है उतना खाकर ये Niyaz ख़त्म की जाती है। तो आप भी इस तरह से ये शहीद करबला की Niyaz के लिए दही करम्बे को ज़रूर बना के ट्राई कीजिए, खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है।
आज की रेसिपी पसंद आई हो तो Video को Like करें, अपने दोस्तों और रिश्तेदारों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर दें। अपना बहुत सारा ख्याल रखें, दुआओं में हमें भी याद रखें। फिर मिलते हैं इंशाल्लाह एक नई रेसिपी के साथ। अल्लाह हाफिज़।